समा रोमने प्रणकूर्प से उपस्थित, पूरी साक्रे राजिपाल प्रोफिसर गने सिलाज जी, केंद्री सिक्षा तता कौशल विकास और उद्यम सिल्ता मुंत्री, स्री धर्मेन प्रदान जी, स्रीमद भक्ति सुंदर सन्यासी महाराज आचार गोरिया मसंद, एवं मंचा सेन अन सभी आचार का, इस समागार मुपस्थित, सभी संद समाज का, देवियो और सच्चमाद। आप सभी को जें जेगनाथ, स्री स्री, गोरु, गोरांगे जयाता, आप सब के बीच यहां आत्र मुझे अत्यात उसमता होगा, जैसा कि आप जानते हैं, कल साहीं का पूरी पहुंच गया था, सबसे पहले जेगनाथ नुगू, कि मंदर में जांकर के, उनके दर्सन किये, उनका आशीर बढ़ दिये, और उसम प्रातना किये, कि जितनी जल्दी हो सके, प्रभू ये जो अन देखी, जो दिखाई नहीं पड़ती है, महामारी, पैंडिमिक जिसको हम कहते हैं, इससे जितनी जल्दी हो सके, पूरे विश्व को, पूरी मानवता को, मुक्ती मिल सके, ऐसा हम सब को, आईसी हम सब पर करपा कीजिए, ये मेरा सवभाग है कि मुझे जगनाद पूरी आने और प्रभू जगनाद के दर्सन करने का बराबर और सर मिलता रहा है, यहां आकर गौडिय मठ के संस्तापक स्रीमत सरस्वती प्रभूपाद की एक सो पचास्वी जेनती से जुड़े, इस समारोह में सम्मिलित होना भी मेरे लिए हर्स का विशय है, मुझे बताया गया है कि इन समारोहों की स्रंखला तीन वर्स तक मनाई जाएगी जो संद दोहजार पचीस में संपन होगी, इस्वर की कृपा से मुझे अपने जीवन में देश के अनेक धर्म स्थानों और तीर्थ स्थलों पर जाकर पूजा आर्चना करने का अउसर मिला है, इन सभी स्थानों में मैंने देखा कि विविद परंपराएं और धार्मिक प्रणालियां प्रचले थे, परंतो इन आस्थाओं के पीछे एक ही सोच नहीं थै और वे है इस्वर भक्ती के साथ साथ पूरी मानवता को एक परिवार समझते हुए सब के कल्यान के लिए कार्य करना, मानवता का धर्म पर आधारित विवाजन नहीं किया जा सकता, सत्त को बाटा नहीं जा सकता, सत्त का कई रूपों में बढ़नन किया जाता है, रिग वेद में भी इसपस्ट रूप से कहा गया है, एकम सद विप्रा बहुदा बदन्ती, अर्थात सत एक ही है, विद्वान लोग उसकी अनेक प्रकार्ट से ब्याठ्याएं करते हैं, देवियोर सजन, वह परम सक्ति अपने सभी रूपों में पूजनी है, विद्वान है, भारत में भक्ती भाव से इस्वर को पूजने की परंपरा, सर्वाधिक महत पूर्ण रही है, हमारी ये भारत पूमी धन्न है, जहां अनेक महान विभूतियों ने लोगों को निश्वार्थ उपासना का मार्ग दिखाया ऐसी महान विभूतियों में भी चैतन्य महाप्रभू को विसे इस दर्जा प्राप्त है उन्हें स्वयम भगवान विश्वूं का आउतार भी माना गया है इसलिए महाप्रभू शब्द का प्रयोग ईश्वर के नाम के अत्रिक्त केवल स्री चैतन्य के लिए ही किया जाता है। वक्ति और ज्ञान के बारे में चर्चाएं की थी। उनके द्वारा प्रस्तुत आस्था और तर्क के समन्वे के समक्ष सभी निशब्द होकर उनके चर्णों में आस्रे लेते थी। उरिशा के प्रख्यान्त वेदान्ती सार्व भहुम से लेकर बैश्णों पठान के नाम से प्रसिद्ध हुए पठान समदाय के भक्तों तक स्री चैतन्य का ये प्रभाव देखा जा सकता है। देवियों और सज्जनों स्री चैतन्य महाप्रभु कहा करते थे त्रणादपी सुनी चेन तरोरपी शैशुनाना अमानिना मान देन कीर्थनिया सदाहरी। अर्थात मनुस को चाहिए कि अपने को तिनके से भी छोटा समस्ते हुए बिनीत भाव से भगवन नाम का इसमरण करता रहे। उसे ब्रक्ष से भी अधिक सेश्वन होना चाहिए। मिथ्या प्रतिष्ठा की भावना से रहित होना चाहिए और अन लोगों को सम्मान देने के लिए सदा तयार रहना चाहिए। मनुस में ये भाव होना चाहिए कि ईश्वर सदैव कीर्थनी है अर्थाद व्यक्ति को सदैव ईश्वर का इस्मरण करते रहना चाहिए देवियो और सज्जनों ये भावना भक्ति मार के सभी अन्युआईयों में मिलती है ईश्वर के प्रती निरंतर प्रेम भाव तता समाज को समानता के धागे से जोड़ने का उनका वियान उन्हें भारती ये संस्कृति और इतिहास में अद्वती ये प्रतिष्ठा प्रदान करता है अपनी सारी इंद्रियों को ईश्वर दर्शन की ओर केंद्रित कर देना जिससे जिस प्रकार हुए पहले बस्तूओं या परस्थितियों में प्रसनता का अनभव करते थे उसी प्रकार की प्रसनता भगवान की भक्ति में अनभव कर सके उनका ईश्वर में इस प्रकार विलीन हो जाना कि कभी अपने को उनसे अलग समझ न सके यह है भक्ति भाव और इस इस्थिति को चैतन्य महाप्रभू महाभाव कहा करते थे ऐसी ही अवस्था का वर्णन करते हुए चैतन्य चरिता मृत में कहा गया है कि जिस प्रकार उद्धों के सुस्क ज्यान से भरे वक्तब राधारानी की भक्ति रस से सिंचित असंबद बातों के समक्ष प्रभाव हीन हो जाते थे उसी तरह से चैतन्य महाप्रभू की मधुर भक्ति की धारा के प्रवल बेग में दार्शनिक ज्यान विलुप्त हो जाता है राजपूताना की राजकुमारी मीराबाई की अनन्य भक्ति उनके सरल सब्दों में व्यक्त होई थी जिसमें कहा गया था कि मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरों न कोई मीरा की भक्ति ने सभी ईश्वर भक्तों के हृदय को छूलिया इस्वर के प्रती संपूर्ण समर्पन के साथ साथ भक्ती मार्ग में इस्वर के प्रती एक व्यक्तियत और आत्मिक संबंद बनाने की परंपरा भी थी संत कवीर ने भी कहा है कि मो को कहां ठूणे बंदे मैं तो तेरे पास में कवीर की इस पंक्ती में इस्वर की भक्त से निकटता का विश्वास और भाव बड़ी सुन्दरता से इस्पस्ट होता है भक्त का हिर्दय इस्वर के अतरिक्त अन कहीं सुख का अनभव नहीं कराता है क्रश्न भक्त सूर्दास ने भी इसी भावना को व्यक्त करते हुए कहा था कि मेरो मन अनत कहां सुख पावे जैसे उड़ी जहाज को पंची फिर जहाज पे आवे अर्थाद भक्त का मन अन्यतर कहीं भी सुख का अनबव नहीं करता है जैसे जहाज का पक्षी बार बार ओड़कर जहाज पर ही वापस आता है वैसी ही भक्त का हिर्दय बार बार इस्वर के च्रवनों में ही लोड़ता है भक्ती की पराकास्टा तो ऐसी होती है कि ईश्वर स्वयम भक्त के पास आ जाते हैं राम भक्त हम सब लोग जानते हैं गोश्वामी तुल्सी दास्ची वो कहते हैं कि चित्र कूट के घाट पर भै शंतन की भीर तुलसी दास चंदन घिसें तिलक देत रगुवीर अर्था चित्रकूट के घाट पर संतों की भारी भीड ये आश्चर जनक और हर्दे को छू लेने वाला हर्देर द्रस से देख रही है जिसमें तुलसी दाश चंदन का लेप तयार कर रहे हैं और स्वयम भगवान स्री राम अपने मस्तर्ख्ष पर चंदन का लेप लगा रहे हैं भक्ति मार्ग के संतों की ये विसेश्ता उस समय के प्रचलित धर्म जाती और लिंग भेद तता धार्मिक कर्म कांडों से परे थी अता इससे हर वर्ग के लोगों ने प्रणा तो ली ही इस मार्ग में सरना अगत भी हुए इसी प्रकार गुरु नानक ने भक्ति मार्ग पर चलते हुए एक समता मूलक समाज के निर्माढ हेतु प्रयास किया देवी और सजनु पिछले सप्ता मुझे हैदराबाद में स्री रामानुजाचार की स्टेचू आफ इक्वालिटी का दर्सन करने का आउसर प्राप्त हुआ स्री रामानुजाचार विशेष्ट अद्वैत के प्रतिपादक तो थे ही वे भक्ति मार के महान प्रेरक भी थे लोगों में भक्ति का संदेश प्रवाहित करने के लिए स्री रामानुजाचार ने स्वयम ही स्री रंगम, कांची पूरम, तिरुपती, सिंगा चलम, बद्री नाथ, नयमे शारण, द्वारका, प्रियाग, मतुरा, आयोध्या, गया, पुसकर और नेपाल में मुक्ती नाथ तक की यात्रा की, उनकी जगन्नातपुरी की यात्रा का भी विसेश उल्लेक मिलता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि देश के अनेक छेत्रों में महान विभूतियों ने भक्ति मार का प्रचार प्रसार किया। असम में संकर देव से लेकर, गुजरात में नर्षी मेहता तक तता उत्तर में गुरु नानक से लेकर दक्षण में मेल पत्तूर नाराण भट तिरी तक कोई भी छेत्र भक्ती की इस धारा से अचूता नहीं रहा। देश से बाहर विदेशों में भी प्रवाइत होती रही है। इस्वर भक्ती की ये सबी धाराएं बस्तूता एक ही सत्त से जुड़ी हुई हैं और उनका ब्रहत सुरूप पूरे विश्व में देखने को मिलता है। इस्वर के प्रती समर्पन, संपूर्ण समर्पन की भक्ति मार की विशेष्टा मात्र अध्यात्मिक छेत्र में ही नहीं अपितु मानवता की सेवा को सागार करने वाली हर व्यक्ती की जीवन सैली में भी देखने को मिलती है। इसी मानव सेवा के समर्पन ब्रती का एक रूप हमें डाक्टर्स, नर्सिस तथा स्वास्त कर्मियों की कर्तब निस्ठा में भी दिखाई देता है। सेवा भाव को हमारी संस्कृती में सर्वो पर ही इस्थान दिया गया है। हमारे डाक्टरों, नर्सों और स्वास्त कर्मियों ने भी COVID महामारी के दौरान इस सेवा भाव का प्रदर्सन किया। कोरोना वाइरस से हुए लोग भी संक्रमित हुए लेकिन उनकी उतनी बिशम परिसित्यों में भी उन लोगों ने हिमत नहीं आरी और त्याग वासाहस के साथ लोगों के उप्चार में जुटे रहे। हमारी अनेक कुरोना योद्धाओं ने अपनी जान भी गवाई परंतु उनके से कर्मियों का समर्पन अटल बना रहा। पूरा देश ऐसे योद्धाओं का सदा रेनी रहेगा। मानवता की सेवा को ही जीवन का उद्देश मानने वाले हमारे कुरोना योद्धावने जापान में प्रिछलित एकी गई, इकी गई की अवधारणा को सार्थक बनाया। हम सब को अपने जीवन की इकी गई को पहचान कर उसे हासिल करने के लिए निरंतर प्रियास रत रहना चाहिए, चाहे वो अध्यात में खो अथ्वा ब्यावसाइक। देवियो और सचनो, चैतन महाप्रभू के अत्रिक्त भक्ती अंदोलन की अन्न महान प्रिभूतियों ने हमारी सांस्कृतिक विवित्ता में एक्ता को सक्ती प्रदान की। भक्ती समदाय के संत अपनी सिक्षाओं में एक दूसरे का विरोध नहीं करते थे। अपितु पराया एक दूसरे की कृतियों से प्रेरित होते थे। इसका सबसे बड़ा प्रमार ये है कि गुरू ग्रंद साहिब में संत कवीर और संत रविराज सहत अनेक विविन संप्रदायों के संतों की बानी का समावेश किया गया है। जहां अद्वैत, विशस्टा द्वैत और द्वैत की स्थापना की जा रही थी, महीं सहजता और सहशुनता की धारा भी प्रवाहित हो रही थी। 1893 में, जब हमारा देश उपनिवेश वाद के बंधनों में जखड़ा हुआ था। उस समय स्वामी विवेकानंद ने भारती अध्यात्मिक और सांस्कृतिक गवरव का ओधाहरण संपूर्ण विश्व के सामने सिकागो धर्म संबिलन में प्रस्तुत किया था। स्वामी विवेकानंद ने अपने भाषन में विश्व समदाय के समक्ष भारत के अध्यात्मिक संदेश को प्रस्तुत करते हुए कहा था कि जिस तरह अलग-अलग जगहों से निकली नदियां अंतता समुद्र में मिल जाती हैं, ठीक उसी तरह मनुस से अपनी इक्षा से अ धान्त, राम क्रिश्न परमहंस और स्वामी विवेकानंद द्वारा प्रशारित किया गया था, जिसे राश्वकिता महत्मा गांदी ने भी अपनाया था, देवियों और सजनों, मैं भारत के पूर्वी छेत्र की उन महान अध्यात्मिक विभूतियों का उलेक भी करना चाह तब भारत के पूर्वी छेत्र को गौर नाम से जाना जाता था, संभवता इसी लिए स्री सरस्वती प्रभूपाजी ने विश्व वैश्णों राजसभा को गौरिये मठ का नाम दिया था, उनके प्रयासों से देश के विभिन सहरों में गौरिये मठ की स्थापना हो सकी औ और स्री चैतन्य महाप्रभू की सिक्षा के अनुसार वे मानोजाती के नैतिक और अध्यात्मिक उत्थान के लिए प्रासंगे सिक्षाओं का प्रसार करते रहे। मैं आशा करता हूँ कि गौरी इमिशन मानोजा कल्यान के अपने इस उद्देश को सर्वो पर ही रखते हुए चैतन्य महाप्रुभू की बानी को विश्व भर में प्रसारित करने के अपने संकल्ब में सफल होगा। एक बार फिर सरस्वती प्रभुपाज जी की एक सो पचासवी जैनती से जुड़े समारों की सफलता के लिए मैं आप सभी को अपनी हार्दिक शुब कामनाय देता हूँ। धन्नवाद जैहिंद।